Hello and welcome back at Mastercam Milling Tutorials Mastercam का यह हमारा 4th वीडियो है और यह हम Part 2nd का वीडियो बना रहे हैं तो इस वीडियो में आप समझने वाले हैं कि किस तरीके सा हम एक Part की Manufacturing कर सकते हैं Last वीडियो में हमने इस Part का आपको Model बना के दिखाया था और इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं कि किस तरीके साब Part को Manufacturing कर सकते हैं इस वीडियो में आप तीन अलग-अलग Operation समझने वाले हैं जिसमें सबसे पहला हुगा Dynamic Roughing Then हम बात करेंगे Slot Milling के बारे में And Third One जो Last Important और Cycle Time को Reduce करने वाला Operation Helical Boring Operation सबसे पहला हमारा जैसा देख पार है Slot Milling Operation चल रहा है Slot Milling के बाद Helical Boring Operation वाता और यह जो Outer का Area Cutting करते हुए हमारा Dynamic Roughing Operation चल रहा है इन Operations को थोड़ा कट करने में लगेगा Time चलिए हम बताते हैं आपको कि किस तरीके से सभी Operations परफॉर्म होना है तो हमने Last वीडियो में यह हमारा Part जो है उसे Create कर लिया था और इस वीडियो में आपको Manufacturing करके दिखाने वाला है सबसे पहला हम बात करते है Dynamic Roughing Operation के बारे में कोई भी Operation Selection करने से पहले Mastercam के अंदर Milling Machine के लिए हमें Stock Setup करना पड़ता है Stock Setup के लिए हम जाना है Properties में and Tool Setting सबसे पहले हमें जब भी आप नया प्रोग्राम बना रहे है तो सबसे पहले हमें प्रोग्राम नंबर लिग देना है Tool Configuration में आकर के Ascent Tool Number Sequence लिया and Warm Up Duplicate Tool Number OK कर देना है जिससे की हमारा Tool Number है वो Proper Sequence में रहे है और Same Number का कोई भी Tool आए तो Mastercam में आपको एक Notice देगा Advanced Option में हमें Clearance Eye, Retract Eye और Feed Plane को इनों को OK कर लेना है जिसका अर्थ होगा कि आप Continually कोई भी प्रोग्राम बना रहे है तो एक बार ये Value Input करने के बाद आपको बार बार ये Value Input करने की जरूरत नहीं है अब हम आपको बताते हैं कि Stock Setup किस तरीके से करते हैं अभी जो हमारा WorkPiece का Shape है वो Rectangle Numa Shape है Rectangle Numa Shape पे अंदर अब हम यहाँ पे All Entities पर क्लिक करेंगे जैसे हम All Entities पर क्लिक करेंगे जो भी WorkPiece के अंदर बाहर के सभी Dimension है उसको Automatically Read कर लेगा MasterCamp और हमारा Stock Size Setup हो जाएगा जो आपको Red Red Dot करके दिखा रहा है वो हमारा WorkPiece है अर्थार्थार्थ की हमारा Raw Material है तो इसके बाद हम सबसे पहले बात करने वाले हैं Dynamic Roughing Operation के बारे में Dynamic Roughing Operation हमारा जो रहता है Third Number Operation रहता है जिसे हम Dynamic Meal के नाम से भी जानते हैं सबसे पहले जैसे हम इस Operation पर क्लिक करते हैं तो हमारे सामने इस तरीके का एक Window Page उपन हो जाता है जिसमें सबसे पहले हैं Mastercam में सब कुछ Chains के आधार पर चलता है सबसे पहले हमें Machining Reason Area Selection करना है कि वह Area जहां पर हम Machining करना चाहते हैं अब हम जानते हैं कि हमें इस Area को छोड़ करके Outer Area जब हमें Cutting करना है तो यहां पर हमें From Outer Selection करके फिर Machining Area Selection करना है लेंगे इसके बाद जो हमें अगला काम करना है वह है Avoidance Area Selection करना है कि कौन सा Area आपको Machining नहीं करना है तो इस Arrow पर Selection करेंगे और जो जो हमें Area Machining नहीं करना है उस पर क्लिक कर लेंगे ताकि जो हमें Machining नहीं करना वह Area Automatically Selection हो जाएगा अब हम देखना चाहते हैं कि MasterCamp के अंदर जब Program Create होगा तो कौन सा Area Machining होगा और कौन सा Area रहेगा तो यहां पर आप Preview Chains पर क्लिक करके देख सकते हैं जो हमें Red Desk करके यह Section View दिखा रहा है यह Area हमारा Machining होने वाला है और यह जो अंदर की तरफ जो Area कि हमने जितना Area में छोड़ना था यह जो हमारा WorkPiece का Profile Area है वह हम छोड़ चुके हैं देन हम OK पर क्लिक करेंगे अब हम Tool Selection कर लेते हैं Tool Selection के लिए हम Tool पर आ जाते हैं और हम जो Tool लेना है उसके लिए हम Filter ले लेते हैं अब हमने सबसे पहले Dynamic Ruffing के लिए 16 mm का Tool लिया है इसके बारे में आप डीटेल में जान सकते हैं जिसका वीडियो हमने अल्रेडी MasterCamp Milling Operations के टूरेल में बना करके रखावा हैं अब हम सबसे पहले इसके लिए Feed दे देते हैं ताकि हम जानते हैं कि 16 mm का Tool है तो इसके लिए Speed लगबग और Spendal Speed भी 1500 के लगबग रख लेते हैं और साथ ही हम यहां पर Comment ले देते हैं Dynamic Ruff Outer अब हम आ जाते हैं Holder हमें जो भी लेना हम selection कर सकते हैं अब हम बात करते हैं Cutting Parameters के बारे में Cutting Parameter में हमें क्या-क्या करने की ज़रूरते हैं आप यदि इनमें से सभी Cutting Parameter के बारे में Detail में समझना चाहते हैं तो इसका वीडियो भी आपको MasterCamp Milling Tutorials Operation में मिल जाएगा अभी हमें इसके लिए वर्कपीस बना रहे हैं इसके लिए हम इसके लिए तो हमारा 8 mm है तो हमने Approach Distance 10 mm ले लिया है अब हम बात करते हैं Depth Up Cut अब हम यहाँ पे सबसे पहले Depth Up Cut देते हैं क्यूंकि हम Ruffing Operation कर रहे हैं तो हम Depth Up Cut 0.5 तक दे सकते हैं और Finishing के लिए जो हमें Depth Up Cut देना है वो हमने दे दिया 0.2 Next One हम बात करते हैं Entry Motion के बारे में कि हमारा Cutting करते समय Entry किस तरीके से कटेगा तो हमारे पास धेर सारे अलगलग Options रहते हैं जिसके बारे में One by One करते हम पढ़ेंगे बट इसमें हम जो Entry का Operation हम यूज करने वाले है वो हम यूज करने वाले है Helical Off Helical हमें Selection कर लेना है और उसके अलावा जो Parameters रहते हैं वो Default Parameter ही रखना है क्योंकि जो MasterCamp के अंदर जो Parameter है वो भी सही रहते है ऐसा गडबडवाला मामला नहीं रहता इसमें तो हमें Z Area में सबसे पहला रहता है Plunge Angle कि Angle कितना रखना है Plunge Angle and Second One रहता है Plunge Angle कितना रखना है and Z के लिए रेंस कितना रखना है वो दोनों ही Value हम दे सकते हैं यदि हमें Entry Through के Pitch के Through चीए तो हम Pitch Value भी दे सकते हैं यदि आप Angle से देंगे तो थोड़ा सा Easy पड़ता है अब हम Outer में Area में Cutting कर रहे हैं तो Breakthrough Amount Breakthrough का अर्थ होता है कि Suppose हमारा 12 mm overall इस Workplace की थिकने से हैं तो हमें 12 mm से थोड़ा बहुत भी ज़्यादा जाना है तो कितना ज़्यादा जाना है वो Value हम यहां पर Input कर सकते हैं हमें Suppose जाना है 0.5 mm Plus ताकि हम उसे Workplace को पलट करके Facing करें तो एरिया वहां से Easily Clean हो जाए अब हम बात करते हैं Linking Parameters के बारे में Linking Parameter के बारे में हमने डीटेल में बात किया हमारे फस्ट वीडियो में तो हम बार बार इस वीडियो में भी आपको Linking Parameter के बारे में बता करके आपका टाइम खराब नहीं करना चाहेंगे मैं Clearance वाले में क्लिक कर लेना OK Retract में Absolute कर लेना Feed Plane में Increment रखना है Top of Stock में Absolute रखना है जितना हमारा Stock WorkPiece का जहां हमने Offset ले रगा उससे उपर Stock हो तो और यहां पर हमें Depth दे देना यहां रहे Depth जो देनी हमें वो Absolute में देनी है तो यहां पर सबसे पहले Absolute लेने यहां पर Depth पर क्लिक करें तो हमारा जो Overall Depth था वो Minus 12 mm and then OK पर जैसा आप देख पार है V3 ने Limited Time हमारे सामने Master Camp का Outer Area के जो प्रोग्राम है वो बन करके Ready हो गया है इसी तरीके से हम आपके सामने दूसरे भी Operation बनाने वाले हैं इसके बाद जो Next One Operation हम आपको बना करके दिखाने वाले हैं वह हमारा Slot Milling Operation Slot Milling Operation को Perform करने के लिए हमें जाना सबसे पहले Slot Milling में Slot Milling में जाने के बाद हमें Chain Selection करना है कि कौन से एरिये में आपको Slot Cutting करना है इसके लिए हमें इस एरिये में Slot Milling मनाना है तो इस एरिये को Selection कर लेंगे and then हम OK पर क्लिक करेंगे OK पर क्लिक करने के बाद हम Tool पर क्लिक करेंगे और जो भी हमें Tool लेना है हमें Tool Selection कर लेंगे अभी हमें जो टूल लेना है वो सब्सक्राइब कि 6mm एंड मील तो हमने 6 पर स्लेक्षिन कर लिया और यहां पर एंड मील पर स्लेक्षिन कर रखा है and then ok पर click करेंगे तो हमने यहां पर 6mm का एंड मील स्लेक्षिन कर लिया है अब हमें इसके लिए feed दे देते हैं फीड 6 mm का एंड मी लेते थोड़ा सा कम रखना पड़ेगा और स्पेंडल स्पीड थोड़ा सा में ज्यादा रखना पड़ेगा और हम यहाँ पे कमेंट में दे देते हैं तो आपका जब भी ऑप्रेशन ही स्टार्ट होगा तो समय यहां पर आपका कमेंट की प्रोग्राम के छाएग तयो यहाँ पर यहां पर स्टॉक भी रख सकते हैं अब हम बात करते हैं, rough और finishing parameter के बारे में, तो सबसे पहले हम बात करेंगे, entry, ramp entry, अर्थार्त entry आप किस तरीके से रखना चाहते हो, हमारी जो entry है, वो हम ramp के format में रखना चाहते है, RAM format में, entry रखने का सबसे अच्छा benefit है, कि आपका tool जो wear होने के चांसे जरेता है, वो काफी ज्यादा कम हो जाता है, और plunge angle जो हम mostly 3 degree ही रखते हैं, अब हम बात करते हैं, roughing के लिए, आपको step over कितना रखना है, अर्थार्त एक cut होने के बाद, next cut के लिए step over किया रखना है, वो step over ना रखे, otherwise आपका tool काफी जल्दी gear हो जाएगा, अब हम बात करते हैं, depth of cut के बारे में, depth of cut हम दे देता है, 0.2, finishing के depth of cut है, 0.1, जो maximum rough step है, इसका रखत हो गया कि आपका हर बार कितना depth of cut लेते हुए, cutting करेगा, और max, rough finish, sorry, finish cut है, तो जिसका रखत हो गया कि आपका finishing में कितने cut होगा, यदि आप number of finish passes देना चाहते हो, suppose मैं 2 finish passes देना चाहते हूँ, तो यहाँ पर finishing के अंदर 0.1 के 2 cut लेगा, जो कि हमारे last cut होंगे, तो हम keep tool down कर लेते हैं, जिससे कि हमारा tool बार-बार retract नहीं लेगा, और cycle time थोड़ा सा save हो जाएगा, अब हम बात करते हैं, breakthrough amount, जैसा हम drawing में देख पाएंगे, इसका जो slot milling है, वो maximum 5 mm depth है, तो हमारा throw नहीं है, तो हमें breakthrough को नहीं selection करेंगे, अब हम next one बात करते है linking parameter के बारे में, linking parameter में हमें सबसे जैसा last में हमने operation में बात की थी, सभी parameter, clearance, absolute रखेंगे, retract value, absolute, feed plan, increment, top of the stock, है नहीं तो 00, और यहां पे हम absolute ले करके depth selection कर लेंगे, जो हमारी depth है, यह जो slot area है, यहां से हम depth ले करके click कर सकते हैं, और यदि हमें value है, पता है, तो हम चाहें तो तो guys, यहां पे हमारी आपके सामने, जो slot milling operation है, उसके लिए भी program बन चुपा है, इसके बाद जो हम अगला operation करने वाले यहां पे, helical boring operation का करने वाले हैं, लेकिन आप ज्यान रहें, जब कभी भी आप इस तरीके के bore में, helical boring operation perform करें, तो सबसे पहले आप इसमें central drill कर ले, then drill operation कर ले, उसके बाद ही helical boring operation को perform करें, लेकिन मेरे ख्याल से आपको मालूम है कि drilling और central drilling operation कैसे होना है, तो मैं आपको direct helical boring operation perform कर चुछाने वाला है, helical boring operation काफी ज़्यादा आपका time saving करता है, तो यहां पे हम आजाते है, helical boring operation, सबसे आप में, पहले हमें selection कर लेना है, कि कौ अब हम बात करते है, टूल के बारे में, तो हम टूल लेने के लिए select library पर जाएंगे, और हम टूल जो लेने वाले, इसके लिए फिट से हम filter में चले जाते हैं, धेर सारे tool आरके, हम none पर click करेंगे, और 10 mm का end milk ले लेते हैं, and okay, बाकि सभी parameter लगबग same रहेंगे, अब हम बा चाहो, walls पर तो stroke रख सकते हो, and floor पर भी stroke रख सकते हो, यहाँ पर start angle, end angle, यह सभी normals रहते हैं, कि आप starting कितने degree से होगा, अर्थर 90 degree से होगा, enter, arc, sweep, 180 degree, जिसका अर्थ है कि, आप जो starting होने वाला, यह 90 degree से होगा, फिर 180 degree तक वो, जितना हम pitch value देंगे, वहां तक ले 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 अब हम बात करते हैं, rough और finish parameter के अंदर, यह important parameter रहता है, cutting parameter के अंदर, जिसमें सबसे पहला रहता है, rough plunge, अर्थार्थ, आपका एक बार में, एक बार हैली कुमेगा, तो कितना हमारा area जो है, cutting करेगा, तो हमने 3 mm आ रहा है, तो हम इसे 2 mm तक ले ले लेते है, and next one है, feed rate at finish depth, जहाँ पर हमारा finishing के अंदर चाहेगा tool, तो हम finishing के अंदर, कितना feed rate रखना है, वो value हम यहाँ पर दे रहते हैं, यदि आप finishing के parameter भी selection करना चाहे, तो यहाँ से selection कर सकते है, then हम बात करते हैं, linking parameter के बारे में, linking parameter में clearance 0, retract absolute feed plan incremental, top of stock 0, और depth के बारे में हम बात करते हैं, depth जितना हमारा helix का depth होगा, वो value हमने दे दिया है, अब मज़े की बात यह है, कि हमें थोड़ा सा depth है, throw hole है, तो हमें थोड़ा सा depth जो है, इसको बढ़ा लेंगे, तो minus 12 की बजाए, minus 13.0 कर लेते हैं, ताकि हमारा जो throw hole easily बन सके, तो जैसा आप देख पा रहे हमारा easily helical boring के बारे में समझ में आ गया होगा, यदि आप इनमें से किसी भी एक specific operation के बारे में detail में समझना चाहते हैं, तो इसके videos भी हम जल्दी बनाने वाले हैं, अभी हम सभी अलग-अलग type के कुछ 7-8 parts बना बना के देखने वाले हैं, कि किस तरीके से वो part create होते हैं?